Hello students, welcome to my channel maths revision Roz. Students, आज हम क्लास सेवेंथ का चैप्टर वन स्टार्ट करेंगे। चैप्टर वन है integers. सबसे पहले हम इसकी इंट्रोडक्शन करेंगे, हम समझेंगे कि integers होते क्या हैं। ठीक है, देखो what are integers. Integers क्या हैं, जैसे कि सबसे पहले आपको पता होगा ज़ीरो, ठीक है, zero, one, two, three, four, five and so on. Zero से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री फाइव और चलते रहते हैं अप टू इन्फिनिटी। ठीक है, चलते रहती है ये नंबर लाइन। इसी तरह से इस तरफ minus one, minus two, minus three, minus four, ठीक है, माइनस फाइव एंड सो ऑन, ये चलते रहते हैं आगे। ठीक है, तो ये सब क्या हैं, integers. ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, इस तरफ one two three four five और इस तरफ minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. ठीक है, तो इसमें देखो जो ज़ीरो से इस तरफ हैं, ठीक है, ज़ीरो भी इंटीजर है, one two three four five ये क्या है, positive integers. इनको ध्यान से समझो, ज़ीरो एक ऐसा पॉजिटिव इंटीजर है जो ना ही पॉजिटिव है ना ही नेगेटिव है, लेकिन one two three four five ये कैसे integers हैं, positive integers. इनके साथ माइनस नहीं ना लगा हुआ, तो आपने लिखना है positive integers कौन से हैं बताओ। positive integers हैं one two three four five and so on. ठीक है, ये चलते जा रहे हैं आगे। इसी तरह से नेगेटिव इंटीजर कौन से हैं, नेगेटिव integers लिखेंगे हम, कौन कौन से हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five and so on. ठीक है, ये भी आगे चलते जा रहे हैं। अब इसमें से देखो ये पॉजिटिव हो गए, ये नेगेटिव हो गए, इधर वाले जीरो। जीरो क्या है, जीरो एक ऐसा इंटीजर है, जीरो is an integer, एक ऐसा इंटीजर है which is which is neither positive neither positive, ठीक है, nor negative, neither positive nor negative. ना तो ये पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ज़ीरो कैसा पॉजिटिव कैसा इंटीजर है, ज़ीरो एक ऐसा इंटीजर है जो ना ही पॉजिटिव होता है ना ही नेगेटिव होता है। ठीक है, अब देखो इसके बाद और क्वेश्चन इसमें से कौन सा निकलता है। इसमें से ये क्वेश्चन है कि positive integers कहाँ पे होते हैं, ठीक है, किस तरफ होते हैं पॉजिटिव इंटीजर। तो आपने कहना है जीरो से राइट। देखो जीरो है ना, राइट हैंड साइड हमारा इधर है, लेफ्ट हैंड साइड हमारा इधर है, ठीक है ना, तो राइट टू जीरो, जीरो से राइट तरफ क्या है positive integer and left to zero are negative integers. देखो इसको लिख लो, आपको याद रहेगा। क्या लिखेंगे हम, राइट to zero, right to zero are positive integers, ठीक है। और negative integers कहाँ होते हैं? Left to zero, left to zero are negative integers, ठीक है। ये समझ आ गई अब आपको। अब इसके बाद एक चीज़ और जो हमने ध्यान रखनी है कि ज़ीरो जो है वो एक ऐसा इंटीजर है जो ना पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है, ठीक है। और right to zero are positive integer, right to zero are left to zero are negative integers. अब देखो एवरी पॉजिटिव इंटीजर, हर एक जो हमारा पॉजिटिव इंटीजर है वो नेगेटिव इंटीजर से बड़ा होता है, ठीक है। अब आपने लिखना है यहाँ पे एक लाइन और आपने लर्न रखनी है कि एवरी पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है, is greater than negative integer, negative integer, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल जैसे हम एक पॉजिटिव इंटीजर लेते हैं फोर, एक लेते हैं माइनस सिक्स, तो दोनों में से कौन सा बड़ा है? Four is greater than minus six. हर एक पॉजिटिव इंटीजर नेगेटिव इंटीजर से बड़ा होता है। पॉजिटिव में जो भी इंटीजर होता है ना वो बड़ा होता है और नेगेटिव में छोटा, ठीक है। अब इसके बाद जो आपने ध्यान रखना है वो है कि माइनस वन जो है, minus one is the greatest negative integer, ये चीज़ आपने याद रखनी है। देखो माइनस वन जो है ना, माइनस वन आपका सबसे ही बड़ा पॉजिटिव इंटीजर होता है, माइनस वन, ठीक है। माइनस वन जो है वो माइनस फाइव से भी बड़ा है, ठीक है। पॉजिटिव से तो ये बड़े हैं ही हैं, पॉजिटिव तो बड़े हैं ही हैं नेगेटिव से, ठीक है। पॉजिटिव हर एक पॉजिटिव इंटीजर हर एक नेगेटिव इंटीजर से बड़ा है, ठीक है। अब ये पत, ये हमें समझना है कि पॉजिटिव तो बड़ा हो गया, नेगेटिव छोटा हो गया। अब नेगेटिव में कौन सा बड़ा है? नेगेटिव में minus one is the greatest positive integer. अब देखो माइनस वन में मैं आपको बड़े छोटे बताती हूँ। अगर हम माइनस वन लेंगे और माइनस सिक्स लेंगे तो कौन सा बड़ा होगा? माइनस वन, ठीक है। अगर माइनस फाइव लेंगे और माइनस सेवन लेंगे तो दोनों में से कौन सा बड़ा होगा? Minus five is greater than minus seven, ठीक है। पॉजिटिव माइनस में जितना भी डिजिट बड़ा होता जाएगा उतना ही छोटा होता जाएगा, समझ आ गई ना। माइनस में जो बड़ा है वो छोटा होगा, छोटे वाला बड़ा होगा, क्योंकि दोनों के साथ जब माइनस होगा तब, अगर पॉजिटिव है और एक माइनस का है तो पॉजिटिव वाला बड़ा है, अगर दोनों माइनस के हैं तो माइनस में जो छोटा होगा वो बड़ा होगा, जो बड़ा होगा वो छोटा होगा। जैसे इनमें माइनस वन और माइनस सिक्स में कौन सा बड़ा है, माइनस वन, और minus one is the greatest negative integer, ये याद रखना है आपने, ठीक है। इसके बाद देखो जो मेन चीज़ आपने देखनी है वो है प्लॉटिंग। आपने प्लॉट करने हैं। प्लॉटिंग प्लॉटिंग का मतलब है कि आपने नंबर लाइन पे कैसे integers प्लॉट करने हैं, ड्रॉ करने हैं। Plotting integers on the number line, ठीक है। अब integers आपके कौन से हैं मैंने बता दिया, zero one two three four five, इधर आपके आ जाएंगे एंड सो ऑन, और जीरो के इधर क्या आएंगे left, minus one minus two minus three है टू सो ऑन, ठीक है। अब इनको हमने नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करना है, देखो नंबर लाइन में जैसे हमने एक नंबर लाइन ड्रॉ कर ली, ऐसे नंबर लाइन हमने बना ली, ठीक है, ये नंबर लाइन है, ठीक है, आप स्केल से ले सकते हो इसको। अब इस तरफ आपके प्लस वाले आएंगे एक्स और इस तरफ आएंगे माइनस एक्स, सेंटर में आएगा आपका जीरो। देखो अब इस तरफ क्या आएगा आपका one two three four five six, ठीक है, और इस तरफ क्या आएगा minus one minus two minus three minus four minus five, इसको थोड़ा बढ़ा लेंगे तो हम माइनस सिक्स, ठीक है। अब देखो इसमें आपने जब भी नंबर लाइन ड्रॉ करनी है ये ध्यान रखना है कि नंबर लाइन में ये जो डिस्टेंस है ना इसमें और इसमें ये इक्वल होगा। आपने स्केल के ऊपर डॉट्स होते हैं ना, फाइव फाइव का डिफरेंस होता है, वहाँ पे निशान लगा के इसको ड्रॉ करना है। इसका डिस्टेंस जो है वो इक्वल होता है, ये नहीं होगा कि ज़ीरो और वन में ज़्यादा डिस्टेंस होगा और वन और टू में ज़्यादा कम होगा, ऐसे नहीं होगा। ये जो निशान लगेंगे इक्वल डिस्टेंस पे लगेंगे, ठीक है, इसको आप स्केल से लगाओगे, ठीक है। अब देखो अगर हमने ये इक्वल डिस्टेंस तो हो जाएगा, अगर हमने नंबर लाइन पे कोई डिजिट बताना है, जैसे थ्री नंबर लाइन पे कहाँ है, ये है, बिंदी लगा के इसको सर्कल कर दो, ये क्या है थ्री। अब माइनस लाइन थ्री को अगर नंबर लाइन पे प्लॉट करना है तो माइनस थ्री कहाँ है, यहाँ पे डॉट लगाओ, ये क्या है हमारा माइनस थ्री, ठीक है। ये भी आपको आ सकता है नंबर लाइन पे integers को ड्रॉ करना, ठीक है राजे। अब देखो इसके बाद आपका क्या है, इसके बाद आपका जो मेन चीज़ आपने करनी है वो है addition and subtraction of integers, ठीक है। मेन चीज़ क्या है आपकी, addition and subtraction of integers. देखो एडिशन कैसे करनी है और माइनस कैसे करना है। सबसे पहले रूल समझो। अगर प्लस का इंटीजर है, दो इंटीजर प्लस के हैं तो प्लस होगा, ठीक है, प्लस प्लस प्लस। अगर दो integers माइनस के हैं तब भी प्लस होगा, ठीक है। अगर एक इंटीजर माइनस का है, एक प्लस का है तो क्या होगा, माइनस, ठीक है। अगर प्लस का है माइनस का है तो क्या होगा, माइनस। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। देखो मैं आपको समझाती हूँ। अगर प्लस प्लस में देखो, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास फोर प्लस का है और थ्री प्लस का है, ठीक है, फोर के साथ भी प्लस है, थ्री के साथ भी प्लस है, तो इसको क्या करेंगे हम, ऐड करेंगे। फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सेवन, ठीक है। और जब दोनों ही डिजिट सेम साइन वाले होंगे, इसके साथ भी प्लस है, इसके साथ भी प्लस है, ये हमेशा प्लस होगा। और निशान इसके साथ कौन सा लगेगा, जो हमारा आंसर आएगा, जो इन दोनों के साथ है, इसके साथ प्लस है, इसके साथ प्लस है तो प्लस आएगा, ये प्लस के सेवन आएंगे। इस तरह से अगर ये माइनस फोर माइनस थ्री होगा तो ये तब भी प्लस होगा, लेकिन निशान क्या आएगा दोनों के साथ, क्योंकि माइनस है तो माइनस आएगा। देखो ये रूल बताया ना मैंने, प्लस प्लस प्लस, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, दोनों को क्या करेंगे, प्लस, निशान साथ में प्लस का आएगा। प्लस तो लगाओ या ना लगाओ कोई, इसको अगर सेवन हमने ऐसे एक अलग लिखा होता है, इसका मतलब भी क्या होता है, प्लस सेवन। आप प्लस लगाओ चाहे ना लगाओ, अगर सेवन है तो उसका मतलब ये प्लस का है, ठीक है। ये मैंने समझाने के लिए आपको लगाया। अगर माइनस माइनस है, अगर माइनस का फोर माइनस थ्री, तो ये दोनों ही प्लस हो जाएंगे, माइनस सेवन। और इस सिचुएशन में क्या होता है, साइन हमेशा जब भी दोनों डिजिट के साथ सेम साइन होता है तो वो दोनों ही सिचुएशंस में प्लस होते हैं, और निशान जो उनके साथ होता है, जैसे इनके साथ प्लस है तो प्लस आता है, इन दोनों के साथ माइनस है तो क्या आता है, माइनस। इसको आपने कैसे याद रखना है, अगर दो integers के साथ सेम साइन है तो दोनों ऐड होंगे और उनके साथ साइन जो उनके साथ लगा हुआ है वही लगेगा, ठीक है। इस तरह से इसको याद रखना है, ठीक है। दोनों प्लस होंगे, जो इनके दोनों के साथ अगर प्लस है तो ये प्लस हो जाएंगे और इनके साथ निशान जो इन दोनों के साथ है वही लगेगा। इसमें भी देखो माइनस फोर माइनस थ्री दोनों प्लस होंगे, निशान जो इन दोनों के साथ है माइनस माइनस, यहाँ पे क्या लगेगा, माइनस। समझ आ गई, होना प्लस है दोनों सिचुएशन में। थर्ड सिचुएशन है, अगर मान लो एक माइनस का है, माइनस फोर प्लस थ्री। अब मैंने क्या बताया आपको, माइनस प्लस माइनस, देखो माइनस है एक प्लस है तो दोनों को क्या करेंगे, माइनस। फोर में से थ्री गए, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, वन।
अब यहाँ पे जो ध्यान आपने रखना है वो ये रखना है कि दोनों में से डिजिट कौन सा बड़ा है। देखो फोर बड़ा है कि थ्री बड़ा है, फोर बड़ा है तो फोर के साथ कौन सा साइन है, माइनस, तो वो माइनस वाला साइन यहाँ पे आएगा। यहाँ पे आपने बड़े डिजिट को देखना है, जो बड़े के साथ निशान होगा वो आंसर के साथ आएगा, समझ गए ना। अगर एक माइनस का एक प्लस का, माइनस प्लस क्या होगा, माइनस, प्लस माइनस भी माइनस होगा, लेकिन इन दोनों सिचुएशंस में निशान बड़ी रकम वाला आएगा। अब माइनस फोर प्लस थ्री दोनों माइनस हो गए, वन आ गया, चार में से तीन गए, और इनमें से निशान बड़ी वाली फोर के साथ माइनस है तो क्या आ गया, माइनस। अब देखो दूसरी सिचुएशन देख लो, अगर ये होता प्लस फोर माइनस थ्री, ठीक है, तो क्या होगा, फोर में से थ्री गए, वन। अब बड़ी के साथ क्या है, प्लस, तो इसके साथ भी क्या आएगा, प्लस। ठीक है राजे, समझ गए ना। अब ये देखो अगर दोनों के साथ प्लस है प्लस होगा, दोनों सेम साइन है तो दोनों ही सिचुएशंस में प्लस होगा, और निशान जो उनके साथ है अगर प्लस लगा हुआ है तो प्लस लगेगा, अगर दोनों के साथ माइनस लगा है तो माइनस लगेगा। अब अगर एक रकम प्लस की है एक माइनस की है तो दोनों सिचुएशंस में माइनस होगा और निशान बड़ी रकम वाला आएगा। इसमें फोर के साथ माइनस है तो माइनस आया, इसमें फोर के साथ प्लस है तो प्लस आया। ठीक है राजे, अब आप इसको ध्यान से इंट्रोडक्शन को समझ लेना, तभी आपको चैप्टर समझ आएगा। मैं आगे का चैप्टर आपको एक एक क्वेश्चन करवाऊंगी, तो प्लीज़ आप इसको समझते रहो और इसको कर लेना एक बार, अपने पास सारा कॉपी में ऐसे लिख के रख लो और इसको ध्यान से समझ लो, तभी आपको आगे के क्वेश्चन समझ आएंगे। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, आपको समझ आ गया हो, और अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर कर देना, ठीक है। और मेरे अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो आपके पास मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहेगी। मैं आपको पूरा चैप्टर एक एक क्वेश्चन करके कराऊंगी, तो आप मेरे साथ अच्छे से अपना चैप्टर कंप्लीट कर सकते हो। Thank you students.